हेलो स्टूडेंट्स, सो जिन बच्चों को यार एडमिशन हो चुका है उनको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस। वो यार एडमिशन लिस्ट में तो नाम आ गया, अब क्या करें, तो पेमेंट कैसे करें, कितना करें, कौन पेमेंट करेगा, कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड करें, तो इस बारे में जान लेते हैं कुछ प्रोसेस। यार सबसे पहले तो उन बच्चों को कुछ कहना चाहूँगा जिनका एडमिशन हो चुका है, जिनको सेकंड चॉइस मिली है लेकिन उनका इंटरेस्ट था कि मेरे को तो फर्स्ट चॉइस ही चाहिए, फर्स्ट नंबर की चॉइस, अब वो उसकी फीस वगैरह देने को तैयार नहीं है। तो सबसे पहले उनका फंडा जान लेते हैं क्या होने वाला आपके साथ। जिन बच्चों को यार अगर सेकंड चॉइस मिली है और तुमको फर्स्ट चॉइस चाहिए तो उसके लिए सबसे पहले तुमको अपनी जो भी सेकंड चॉइस मिली है उसके लिए फीस पेमेंट करना पड़ेगा। जो भी यूनिवर्सिटी की गाइडलाइन है, दो दिन का टाइम है पाँच तारीख तक, अगर आप दो दिन तक पेमेंट नहीं करते हैं तो आप जो भी अगर आपकी जो आपको अगर सेकंड चॉइस मिली है उसका अगर आप पेमेंट नहीं कर रहे हैं तो आप पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाएंगे, जोसा की तरह है, ठीक है। अगर आपको सीट मिली है तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आपको पेमेंट करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी का, डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। अब जस्ट अगर आपका आपने सेकंड चॉइस मिल चुकी है, फिर आप जस्ट आप फर्दर प्रोसेस के लिए जा चुके हो, जो भी आपको सीट मिली है इससे ऊपर की सीट के लिए आप ट्राई कर सकते हो। अगर सीट वैकेंट होती है तो आपको मिलने के चांसेस हैं। ओके स्टूडेंट, ये सारा प्रोसेस है। ओके, अब जस्ट आप अगर आप पेमेंट गेटवे या बैंक के थ्रू अपना पेमेंट करते हैं, ठीक है, पेमेंट गेटवे के थ्रू अगर आप अपना पेमेंट कर रहे हैं तो जस्ट अगर आपका पेमेंट फेल होता है तो उसके लिए यूनिवर्सिटी जिम्मेदार नहीं है। जब तक यूनिवर्सिटी के पास पैसे का कंफर्म नहीं आ जाता कि हमारे पास पैसे आ चुके हैं, तब तक वो कुछ भी डिसाइड नहीं कर सकती। जैसे ही उनके पास पैसे का कंफर्मेशन या फिर आपको रिसिप्ट या फिर पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है, तब आपका एडमिशन कंफर्म हो गया। और सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जिम्मेदारी आपकी है। पेमेंट का सबसे बड़ा इश्यू यही होता है। I humble request for ever, ठीक है, पेटीएम और डेबिट कार्ड जो भी आपका लोकल बैंक है इसका यूज ना करें। बहुत ज़्यादा पेमेंट फेल हो रहे हैं लोकल बैंक के डेबिट कार्ड से, बहुत ज़्यादा पेमेंट फेल हो रहे हैं फ़ोन पे गूगल पे से। ओके, क्योंकि सर्वर बहुत बिजी होता है। ये क्या गवर्नमेंट कॉलेजेस वाले पता नहीं कैसे कैसे पेमेंट गेटवे पकड़ के लेके आते हैं, एक्सिस बैंक, HDFC bank, इनका सर्वर बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है यार, इस कारण पेमेंट के चांसेस बहुत कम सक्सेसफुल होते हैं और आप लोग दिन के अंदर पेमेंट करते हैं। तो I suggest for you आप इंटरनेट बैंकिंग का यूज करें या फिर अच्छे साइबर कैफे के अंदर जो भी पेमेंट गेटवे यूज करते हैं उसका यूज करें, या फिर किसी अच्छे बैंक से आप अपना पेमेंट कंप्लीट करवाएं, क्योंकि यार साठ हज़ार रुपये छियासठ हज़ार रुपये कम नहीं होता, ठीक है। अगर आपका पेमेंट फेल हो जाता है तो एटलीस्ट उसको वापस आने के अंदर at least three to five working days लगते हैं। तीन से पाँच दिन के अंदर इतने पैसे एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए फिर से वापस जुटा पाना बहुत मुश्किल होता है। ओके, तो जैसे आपका एडमिशन हो चुका है तो I humble request for you, please use be an internet banking. आप किसी अच्छे साइबर कैफे से या मित्र सेंटर से अपना पेमेंट करवा सकते हैं। ओके, और अपना डॉक्यूमेंट केयरफुली सबमिट करें। आपका एडमिशन हो चुका है, many many congratulations for you.
और जस्ट अगर आपको सेकंड चॉइस मिली है तो जस्ट इंटरनेशनल आईडिंग वगैरह से आप अपनी फर्स्ट चॉइस भी पा सकते हैं। और अगर ऐसे चांसेस नहीं बनते हैं तो अगर आप सेकंड लास्ट अपना जो भी ब्रांच है उसे सीएस में कन्वर्ट कर सकते हैं अगले साल, अगर आप कॉलेज में टॉप करते हैं तो। क्योंकि बहुत सारे बच्चों की तो यही रहती है अपने को सीएस ही चाहिए, लेकिन जिनको सीएस नहीं मिल पाया है वो बाई चांस कर सकते हैं अपना कन्वर्ट। ओके, और central university के अंदर सीट पाना कोई मतलब मामूली बात नहीं है, बहुत अच्छे जगह पे, बहुत अच्छी लोकेशन पे हो आप लोग, ठीक है। जोसा के अंदर भी बहुत बहुत ही ज़्यादा कट ऑफ लानी पड़ती है, बहुत अच्छे रगड़ना पड़ता है जेई के अंदर, तब जाके जीएफटीआई मिल पाती है। ओके, सीयूसीटी में थोड़ा प्रोसेस आसान होता है, इसमें भी वैसे रगड़ना ही पड़ता है, ठीक है। प्रोसेस मार्क्स देख सकते हो कितने कितने गए हैं। ओके, लास्ट 201 नंबर गया है जनरल वाले भैया के लिए। ओबीसी वालों को यार थोड़ा सा रिलैक्सेशन है, और जैसे जो बच्चे जनरल कैटेगरी के अंदर है उनकी कोई गलती नहीं है बेचारों की, पता नहीं क्या प्रोसेस बना रखा है यार, बच्चों का क्या प्रॉब्लम बेचारे, उसको क्या पता गॉड पता नहीं परियां कहाँ के छोड़ के जाती है, ठीक है। तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। जैसे अब जो ओबीसी में है, जो एससी एसटी में है, तो उसकी तो हमारे हाथ में तो कुछ है नहीं कि हम किस कैटेगरी में जाएं, वो सारा गॉड तय करता है। ओके स्टूडेंट्स, तो ठीक है यार, अपना फीस पेमेंट वगैरह सिक्योरली करें। ओके, और best of luck, good luck. आगे अपन बात करते हैं एडमिशन होने के बाद क्या करना है, क्या पढ़ना है, क्योंकि ऑलमोस्ट बच्चों को नहीं पता है कि हमें क्या पढ़ना है। अभी बहुत सारे बच्चों की एक बार यार भैया क्या करें, एडमिशन तो हो चुका है जीएफटीआई के अंदर, स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर पढ़े क्या, वो तो पबजी खेल के मजे कर रहे हैं, कुछ तो बताओ क्या करें।